पिछले नौ महीने का current affairs किसी भी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है। तो फ्रेंड्स, आज मैंने आपके लिए टॉप 111 क्वेश्चन January से सितंबर तक के लेकर आया हूँ। फ्रेंड्स, सारे टॉपिक कवर होंगे, जैसे योजनाएँ, अवार्ड, पुरस्कार, सम्मान, नियुक्तियाँ, वर्तमान में कौन क्या है, ब्रांड एम्बेसडर, ये सारे टॉपिक आपको इस current affairs में देखने को मिलने वाले हैं। टोटल 111 क्वेश्चन रहेंगे, लेकिन आप देखिए कि कंप्लीट डिटेल के साथ में बताऊंगा। एग्जाम से पहले अगर आप इस पूरे क्वेश्चन को याद करके चले जाते हैं तो 100% संभावना रहेगी कि ये 100 में से आपको 90 प्लस क्वेश्चन देखने को मिलने वाले हैं एग्जाम में। तो आप वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, एग्जाम में बहुत आपको हेल्प मिलने वाली है। ठीक है, चलिए स्टार्ट कर लेते हैं फ्रेंड्स आज का हमारा इंपॉर्टेंट सेशन और देखते हैं हमारा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। फ्रेंड्स, हमारा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, कौन केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल यानी CISF के नए महानिदेशक बनाए गए हैं? Right answer option A R S Bhatti. R S Bhatti को CISF का नया महानिदेशक बनाया गया है। आइए इंपॉर्टेंट पॉइंट समझते हैं। केंद्र सरकार ने राजविंदर सिंह भट्टी को केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल यानी CISF का नया महानिदेशक नियुक्त किया है और वह 30 सितंबर 2025 तक इस पद पर रहेंगे। बात यहाँ पर CISF की हो रही है। CISF का फुल फॉर्म होता है central industrial security force. CISF की स्थापना हुई थी 10 मार्च उन्नीस सौ उनहत्तर में। इसका मुख्यालय है नई दिल्ली में। इसका मोटो है संरक्षण एवं सुरक्षा। कई बार आपसे CISF का फुल फॉर्म भी एग्जाम में पूछा जाता है, इसलिए आपको ये भी याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, पेरिस ओलंपिक 2024 में भारत पदक तालिका में कौन से स्थान पर रहा? राइट आंसर है ऑप्शन सी, भारत पदक तालिका में इकहत्तरवें स्थान पर रहा। आइए डिटेल में समझते हैं। भारत कुल छः पदकों के साथ पदक तालिका में इकहत्तरवें स्थान पर रहा। भारत ने कुल एक सिल्वर, पाँच ब्रॉन्ज सहित टोटल छः मेडल जीते हैं। आइए मेडल टैली देख लेते हैं। एग्जाम में क्वेश्चन पूछेगा, पेरिस ओलंपिक 2024 में पदक तालिका में कौन सा देश शीर्ष पर रहा? तो नंबर वन पर अमेरिका रहा। अमेरिका ने कुल 126 मेडल जीते हैं और नंबर वन पर रहा। सेकंड पर रहा चीन, थर्ड पर रहा जापान। तो आपको टॉप थ्री कंट्री याद रखनी है और मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा ये भारत का। तो भारत की रैंक रही इकहत्तरवीं रैंक कुल छः मेडल के साथ। अगला और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा एग्जाम के लिए, स्टार मार्क कर लीजिएगा, डबल स्टार। रेलवे बोर्ड के नए अध्यक्ष व सीईओ कौन बने हैं? राइट आंसर हो जाएगा option A Satish Kumar. Satish Kumar railway board के नए अध्यक्ष व सीईओ बनाए गए हैं। यहाँ पर सीईओ का फुल फॉर्म होता है chief executive officer. Railway board का गठन हुआ था मार्च 1905 में। इसका मुख्यालय है नई दिल्ली में। वर्तमान में भारत के रेलवे मंत्री कौन है? अश्विनी वैष्णव हैं। अगला प्रश्न है, सत्तरवें नेशनल फिल्म अवार्ड्स 2024 में किसने सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार जीता है? Right answer option C Rishab Shetty. Rishab Shetty सत्तरवें नेशनल फिल्म अवार्ड्स में बेस्ट एक्टर का अवार्ड जीता है। फोटो में आप जो देख पा रहे हैं ऋषभ शेट्टी।
डिटेल में समझते हैं। सत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2024 में कन्नड़ फिल्म कांतारा में अभिनय के लिए ऋषभ शेट्टी को सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का सम्मान दिया गया है। वहीं अगर पूछा जाए सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का खिताब किसे दिया गया है, नित्या मेनन और मानसी पारेख को बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड दिया गया। सर्वश्रेष्ठ हिंदी फिल्म का अवार्ड दिया गया है गुलमोहर को। एक क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है, राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार ये भारत का प्रमुख फिल्म पुरस्कार है, इसकी स्थापना कब हुई थी? आपको बताना है उन्नीस सौ चौवन में राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों की स्थापना हुई थी। आगे बढ़ने से पहले आपके लिए बता दूं, एक गुड न्यूज़ है आप सबके लिए दोस्तों। मैंने एक current affairs का स्पेशल पीडीएफ, मास्टर पीडीएफ तैयार किया है, जिसमें आपको current affairs के लगभग 20 प्लस टॉपिक मिल जाएंगे, टॉपिक वाइज पूरे, जैसे कि वर्तमान में कौन क्या है, बदले गए नाम, पुस्तकें, लेखक, अवार्ड्स, योजनाएं, नियुक्तियां, चर्चित खिलाड़ी, मोदी मंत्रिमंडल, लगभग 20 प्लस टॉपिक रहेंगे इस पूरे पीडीएफ में। जैसा आप डिटेल में देख पा रहे हैं, जैसा मैं वीडियो में पढ़ाता हूँ वैसे पूरे डिटेल और फोटो के साथ में आपको देखने को मिलेगा इस पीडीएफ में, सारे टॉपिक के साथ में। और इसमें आपको 900 अतिरिक्त क्वेश्चन भी मिलेंगे, मतलब कि एमसीक्यू तो रहेंगे ही फ्रेंड्स, इसके अलावा 900 वन लाइनर क्वेश्चन भी मिलेंगे, जिसकी कीमत मात्र उनचास रुपये रखी गई है। फ्रेंड्स, इसको आप प्रिंट आउट भी करा सकते हैं, ए फोर साइज में पीडीएफ है। इसको कैसे परचेस करना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक से आप क्लिक करके परचेस कर सकते हैं। पेमेंट करने के बाद आप अपना ईमेल आईडी एक बार जरूर चेक करिएगा फ्रेंड्स, ईमेल आईडी में पीडीएफ फाइल चला जाता है, अपना ईमेल आईडी ध्यानपूर्वक डालिएगा। इसके अलावा भी अगर आपको कोई भी दिक्कत आती है, आप हमारे WhatsApp हेल्पलाइन नंबर 70675670 2 पर मैसेज करके संपर्क कर सकते हैं। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद यानी आईसीसी के नए अध्यक्ष कौन चुने गए हैं? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, जय शाह। जय शाह को सर्वसम्मति से निर्विरोध आईसीसी का नया अध्यक्ष चुना गया है। ये हैं जय शाह। आईसीसी देखिए फ्रेंड्स, बीसीसीआई के सचिव जय शाह अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद के निर्विरोध अध्यक्ष चुने गए हैं। 1 दिसंबर 2024 को पद संभालेंगे। इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल आईसीसी का फुल फॉर्म होता है। आईसीसी की स्थापना हुई थी 15 जून 1909 को। मुख्यालय है दुबई, संयुक्त अरब अमीरात में। वर्तमान सीईओ है जियोफ एलार्डिस, ऑस्ट्रेलिया के हैं। ये आईसीसी का लोगो देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, अगस्त 2024 में एनएसजी का नया महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? राइट आंसर है ऑप्शन ए, बी श्रीनिवासन को एनएसजी का नया महानिदेशक बनाया गया है। इंपॉर्टेंट पॉइंट समझते हैं। केंद्रीय मंत्रिमंडल की नियुक्ति समिति ने बिहार कैडर के उन्नीस सौ बानवे बैच के वरिष्ठ आईपीएस ऑफिसर बी श्रीनिवासन को देश के आतंक रोधी बल राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड का महानिदेशक नियुक्त किया गया है। एनएसजी का फुल फॉर्म होता है नेशनल सिक्योरिटी गार्ड्स। इसका मोटो है सर्वत्र सर्वोत्तम सुरक्षा। स्थापना हुई थी 16 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी में। इसका मुख्यालय है नई दिल्ली में। अगला प्रश्न, भारत के नए केंद्रीय गृह सचिव कौन बने हैं? Right answer option D, Govind Mohan. Govind Mohan को भारत का नया केंद्रीय गृह सचिव बनाया गया है। वरिष्ठ आईएएस ऑफिसर गोविंद मोहन नए केंद्रीय गृह सचिव का पदभार ग्रहण किया है। उन्होंने अजय कुमार भल्ला का स्थान लिया है।
अगला प्रश्न है, फिजी का सर्वोच्च नागरिक सम्मान companion of the order of Fiji से किसे सम्मानित किया गया है? राइट आंसर है ऑप्शन है द्रौपदी मुर्मू। द्रौपदी मुर्मू को फिजी का सर्वोच्च नागरिक सम्मान companion of the order Fiji से सम्मानित किया गया है। अगला क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने किस राज्य के आदि चुंचनगिरी को मोर अभ्यारण्य घोषित किया है? राइट आंसर है ऑप्शन डी कर्नाटक। केंद्र सरकार ने कर्नाटक के आदि चुंचनगिरी को मोर अभ्यारण्य घोषित किया है। अगला प्रश्न है, यात्रा और पर्यटन विकास सूचकांक 2024 की रिपोर्ट के अनुसार 119 देशों में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? राइट आंसर है ऑप्शन ए 39। यात्रा और पर्यटन विकास सूचकांक 2024 की रिपोर्ट के अनुसार 119 देशों में भारत को थर्टी नाइन्थ रैंक मिली है। विश्व आर्थिक मंच द्वारा प्रकाशित यात्रा और पर्यटन विकास सूचकांक की रिपोर्ट के अनुसार भारत 119 देशों में थर्टी नाइन्थ पोजीशन पर है। जारी करता है विश्व आर्थिक मंच। फर्स्ट नंबर पर है अमेरिका, आखिरी स्थान इसमें माली का। अगला और मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, सीमा सुरक्षा बल यानी बीएसएफ के नए महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? राइट आंसर है ऑप्शन ए दलजीत सिंह चौधरी को सीमा सुरक्षा बल यानी बीएसएफ का नया महानिदेशक नियुक्त किया गया है। बीएसएफ को फुल फॉर्म है बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स। स्थापना हुई थी 1 दिसंबर 1965 को। इसका मुख्यालय है नई दिल्ली में। अगला क्वेश्चन है, पेरिस पैरा ओलंपिक 2024 में भारत पदक तालिका में कौन से स्थान पर रहा? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है अठारहवें नंबर पर। पेरिस पैरा ओलंपिक 2024 में भारत पदक तालिका में अठारहवें स्थान पर रहा। भारत कुल 29 पदकों के साथ पदक तालिका में अठारहवें स्थान पर रहा। भारत ने कुल सात गोल्ड, नौ सिल्वर, तेरह ब्रॉन्ज सहित उनतीस मेडल जीते हैं। अगला क्वेश्चन है, सत्रहवां आईपीएल यानी इंडियन प्रीमियर लीग 2024 का खिताब किसने जीता? राइट आंसर है option C, Kolkata Knight Riders ने सत्रहवां आईपीएल 2024 का खिताब जीता है। डिटेल में समझते हैं। आईपीएल 2024 का final match Kolkata Knight Riders और सनराइजर्स हैदराबाद के बीच खेला गया। केकेआर की टीम ने इस मैच में आठ विकेट से बाजी मारी और सत्रहवें सीजन की चैंपियन टीम बनी। रनर अप रही सनराइजर्स हैदराबाद, जिसको साढ़े बारह करोड़ रुपए मिले। पर्पल कैप किसको मिला है? सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले खिलाड़ी को मिलता है। हर्षल पटेल को मिला है, इन्होंने चौबीस विकेट लिए। ऑरेंज कैप मिला है विराट कोहली को, सात सौ इकतालीस रन बनाए इन्होंने। और सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले खिलाड़ी को ऑरेंज कैप दिया जाता है। फोटो में भी आप देख सकते हैं। आईपीएल की बात हो रही है, आईपीएल की इंपॉर्टेंट पॉइंट समझते हैं। आईपीएल का पहला संस्करण शुरू हुआ था 2008 में। पहले संस्करण में आठ टीमों ने भाग लिया था। आईपीएल के प्रथम संस्करण में कौन सी टीम विजेता रही? राजस्थान रॉयल्स। आईपीएल का फाइनल मैच 2024 का किस स्टेडियम में खेला गया? एम ए चिदम्बरम स्टेडियम में खेला गया, चेन्नई तमिलनाडु में। से चेपक स्टेडियम के नाम से भी जाना जाता है। आईपीएल 2024 में कौन सा संस्करण खेला गया? सत्रहवां। आईपीएल 2024 में कुल कितने टीमों ने भाग लिया था? दस टीमों ने।
अगला क्वेश्चन है, हाल ही में जारी वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2024 में भारत को 180 देशों में कौन सा स्थान मिला है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, एक सौ उनसठवां। तो वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में भारत को 180 देशों में एक सौ उनसठवां स्थान मिला है। जारी करता रहा रिपोर्ट रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स। भारत को एक सौ उनसठवीं रैंक मिली है। टॉप थ्री कंट्री है, नंबर वन पर नॉर्वे, सेकंड पर डेनमार्क, थर्ड पर Sweden. World press freedom day प्रतिवर्ष तीन मई को मनाया जाता है। एग्जाम में ये भी प्रश्न डायरेक्ट पूछ लेता है, प्रतिवर्ष विश्व प्रेस दिवस कब मनाया जाता है? तीन मई को। अगला प्रश्न है, माउंट एवरेस्ट को फतेह करने वाली सबसे उम्रदराज भारतीय महिला कौन है? राइट आंसर है ऑप्शन है ज्योति आत्रे। माउंट एवरेस्ट को फतेह करने वाली सबसे उम्रदराज भारतीय महिला है ज्योति आत्रे। इंपॉर्टेंट पॉइंट समझते हैं। मध्य प्रदेश की उद्यमी और फिनटेक उत्साही ज्योति रात्रे माउंट एवरेस्ट फतेह करने वाली सबसे उम्रदराज भारतीय बन गई हैं। ये पचपन वर्षीय पर्वतारोही ने उन्नीस मई 2024 को शिखर पर पहुंची। माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई कितनी है टोटल? आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस दशमलव एट सिक्स मीटर टोटल इसकी ऊंचाई है। अगला क्वेश्चन है, फेडरेशन कप 2024 में नीरज चोपड़ा ने कौन सा पदक जीता? राइट आंसर है ऑप्शन सी स्वर्ण पदक। फेडरेशन कप 2024 में नीरज चोपड़ा ने गोल्ड मेडल जीता है। हाल ही में फिर हमारा अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, हाल ही में यूनिसेफ इंडिया ने किस बॉलीवुड अभिनेत्री को अपना राष्ट्रीय राजदूत नियुक्त किया, यानी नया ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? राइट आंसर है ऑप्शन ए करीना कपूर खान को यूनिसेफ इंडिया का नया राजदूत बनाया गया है। यहाँ पर यूनिसेफ की बात हो रही है, यूनिसेफ का फुल फॉर्म होता है United Nations Children Fund, Hindi में संयुक्त राष्ट्र बाल कोष। यूनिसेफ में कितने सदस्य देश हैं? यूनिसेफ में फिलहाल 190 सदस्य देश हैं। यूनिसेफ की स्थापना कब हुई थी? 11 दिसंबर 1946 को। यूनिसेफ का मुख्यालय कहाँ है? इसका मुख्यालय न्यूयॉर्क अमेरिका में है। अगला प्रश्न, किस देश ने पाकिस्तान को हराकर सुल्तान अजलन शाह कप 2024 का खिताब जीता? राइट आंसर है ऑप्शन है जापान। जापान ने पाकिस्तान को हराकर सुल्तान अजलन शाह कप 2024 खिताब जीता है। इसका आयोजन हुआ है मलेशिया हॉकी परिसंघ करता है। छह देशों को पुरुष हॉकी टीम को खेलने के लिए आमंत्रित किया जाता है। शुरुआत उन्नीस सौ तिरासी में एक द्विवार्षिक प्रतियोगिता के रूप में हुई थी। उन्नीस सौ निन्यानवे में इसे एक वार्षिक प्रतियोगिता में बदल दिया गया। फिर हमारा अगला क्वेश्चन है, विश्व की सबसे ऊंची खगोलीय वेधशाला का उद्घाटन कहाँ किया गया? राइट आंसर है ऑप्शन डी चिली। चिली में विश्व की सबसे ऊंची खगोलीय वेधशाला का उद्घाटन किया गया है। टोक्यो विश्वविद्यालय अटकामा वेधशाला का हाल ही में उद्घाटन चिली के एंटोफागास्टा क्षेत्र में सेरो चजनटोर के शिखर पर किया गया है। इसकी ऊंचाई है 18,500 फीट। अगला क्वेश्चन है, दुनिया की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट को सर्वाधिक बार फतेह करने का रिकॉर्ड किसने बनाया है? राइट आंसर है option B Kami Rita Sherpa. Kami Rita Sherpa इन्होंने बना दिया है रिकॉर्ड। इंपॉर्टेंट पॉइंट समझते हैं, नेपाल के कामी रीता ने उनतीस बार माउंट एवरेस्ट पर चढ़कर अपना ही विश्व रिकॉर्ड तोड़ दिया है। माउंट एवरेस्ट दुनिया की सबसे ऊंची चोटी है जिसकी ऊंचाई आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस दशमलव एट सिक्स मीटर या उनतीस हज़ार इकतीस दशमलव सिक्स नाइन फीट है। माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली पहली महिला जापान की जुंको ताबाई हैं। वह 16 मई 1975 को शिखर पर चढ़ी थी। माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम भारतीय महिला थी बछेंद्री पाल, 23 मई उन्नीस सौ चौरासी को चढ़ी थी। अगला क्वेश्चन है, किस जर्मन लेखिका को उनकी पुस्तक कैरोस के लिए अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया? राइट आंसर है ऑप्शन है जेनी एर्पनबेक। जेनी एर्पनबेक जो कि जर्मन लेखिका हैं, इनकी पुस्तक कैरोस के लिए अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार दिया गया। डिटेल में समझते हैं, जर्मन लेखिका जेनी एर्पनबेग और अनुवादक माइकल हाफमैन ने अपने उपन्यास कैरोस के लिए प्रतिष्ठित अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार जीता है। अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार, जिसे पहले मैन बुकर पुरस्कार के रूप में जाना जाता था, यह यूनाइटेड किंगडम में आयोजित एक अंतर्राष्ट्रीय साहित्यिक पुरस्कार है। यह किस देश द्वारा दिया जाता है? यूनाइटेड किंगडम और बुकर फाउंडेशन द्वारा दिया जाता है। इसमें पुरस्कार राशि पचास हज़ार पचास हज़ार इसमें जो है पाउंड दिया जाता है। प्रथम पुरस्कार 2005 में दिया गया था। भारत की तरफ से 2022 में गीतांजलि श्री को मिला था और 2023 का मिला था जॉर्जी गोस्पोडिनो, जो कि बुल्गारिया की हैं। अगला क्वेश्चन है, वर्ष 2027 फीफा महिला विश्व कप की मेजबानी किस देश को चुना गया है? राइट आंसर है ऑप्शन डी ब्राज़ील। 2027 का फीफा महिला विश्व कप की मेजबानी के लिए ब्राज़ील को चुना गया है। फीफा का फुल फॉर्म होता है Federation International de Football Association. FIFA का मुख्यालय ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में। वर्तमान अध्यक्ष है गियानी इन्फेंटिनो। स्थापना हुई थी फीफा के इक्कीस मई 1904 में। अगला प्रश्न है, भारत की सबसे बड़ी जलवायु घड़ी किस शहर में शुरू की गई है? राइट आंसर है ऑप्शन ए दिल्ली में। दिल्ली में भारत की सबसे बड़ी जलवायु घड़ी शुरू की गई है। इंपॉर्टेंट पॉइंट समझते हैं, पृथ्वी दिवस समारोह के एक भाग के रूप में नई दिल्ली में सीएसआईआर मुख्यालय में भारत की सबसे बड़ी जलवायु घड़ी की स्थापना और परिचालन की शुरुआत की गई। सीएसआईआर का फुल फॉर्म होता है Council of Scientific and Industrial Research, Hindi में वैज्ञानिक एवं औद्योगिक अनुसंधान परिषद। सी आई सी एस I R की स्थापना हुई थी सितंबर 1942 में। इसका मुख्यालय है नई दिल्ली में। अध्यक्ष होते हैं भारत के प्रधानमंत्री, पदेन अध्यक्ष होते हैं। अगला प्रश्न है, किस प्रसिद्ध वैज्ञानिक को आर्यभट्ट पुरस्कार 2024 मिला है? राइट आंसर है option B doctor Pavuluri Subba Rao को प्रसिद्ध वैज्ञानिक आर्यभट्ट पुरस्कार इनको मिला है। इंपॉर्टेंट पॉइंट समझिए, अनंत टेक्नोलॉजीज के संस्थापक पावुलूरी सुब्बा राव को अंतरिक्ष विज्ञान में योगदान के लिए आर्यभट्ट पुरस्कार मिला। आर्यभट्ट पुरस्कार जिन्होंने भारत में अंतरिक्ष विज्ञान और एरोस्पेस प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में महत्वपूर्ण योगदान दिया उनको दिया जाता है। पुरस्कार का स्थापना हुआ था उन्नीस सौ बानवे में। इस पुरस्कार में नगद पुरस्कार जो है दिया जाता है। इसमें एक लाख रुपए और प्रशस्ति पत्र दिया जाता है। इसका उद्देश्य है भारत में अंतरिक्ष विज्ञान को बढ़ावा देने में उत्कृष्टता को मान्यता देना। आर्यभट्ट पुरस्कार किसके द्वारा दिया जाता है? उत्तर होगा एस्ट्रोनॉमिकल सोसाइटी ऑफ इंडिया के द्वारा। अगला क्वेश्चन देखिए, वेरी इंपॉर्टेंट है, हाल ही में कौन भारतीय नौसेना के नए प्रमुख बने हैं?
राइट आंसर है option D Dinesh Kumar Tripathi. Dinesh Kumar Tripathi हाल ही में भारतीय नौसेना के नए प्रमुख बनाए गए हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट समझते हैं। एडमिरल दिनेश कुमार त्रिपाठी भारतीय नौसेना के प्रमुख बन गए हैं। तीस अप्रैल 2024 को उन्होंने एडमिरल आर हरि कुमार के रिटायर होने के बाद पदभार ग्रहण किया। दिनेश कुमार त्रिपाठी, इन्होंने सैनिक स्कूल रीवा एमपी राष्ट्रीय रक्षा अकादमी के पूर्व छात्र हैं। उन्नीस सौ पचासी में भारतीय नौसेना में शामिल हुए थे। भारत में नौसेना दिवस कब मनाया जाता है? चार दिसंबर को। तो अगर आपसे एग्जाम में पूछेगा फ्रेंड्स, प्रतिवर्ष भारत में नौसेना दिवस कब मनाया जाता है, आपको बताना है चार दिसंबर को। अयोध्या में श्रीराम सूर्य तिलक कार्यक्रम में किस भारतीय संस्थान ने अहम भूमिका निभाई है? राइट आंसर है option C, Indian Institute of Astrophysics. Surya Tilak परियोजना के तहत चैत्र मास में श्रीराम नवमी के अवसर पर दोपहर बारह बजे श्री रामलला के माथे पर सूर्य की रोशनी लाई गई। इसमें आईआईए टीम ने सूर्य की स्थिति, ऑप्टिकल प्रकाशिकी सिस्टम के डिजाइन व इष्टतम उपयोग की गणना की और साइट पर एकीकरण व संरेखण का प्रदर्शन किया। अगला प्रश्न, साइबर क्राइम इंडेक्स 2024 में भारत को कौन सा स्थान मिला है? राइट आंसर है ऑप्शन है दसवां। साइबर क्राइम इंडेक्स 2024 में भारत को दसवां स्थान मिला है। वर्ल्ड साइबर क्राइम इंडेक्स में इसमें रैमसमवेयर, क्रेडिट कार्ड चोरी और फ्रॉड समेत अन्य साइबर अपराध के अलग अलग कैटेगरी के मुताबिक मुख्य हॉट स्पॉट की पहचान की गई। इसमें टॉप कंट्री रही नंबर वन पर रूस, सेकंड पर यूक्रेन, थर्ड पर चाइना, फोर्थ पर अमेरिका। अगला प्रश्न है फ्रेंड्स हमारा, हाइब्रिड पिच तकनीकी का उपयोग करने वाला भारत का पहला स्टेडियम कौन सा है? राइट आंसर है option C Dharamshala. Hybrid pitch तकनीकी का उपयोग करने वाला भारत का पहला स्टेडियम है धर्मशाला। हाइब्रिड पिच क्या होती है? हाइब्रिड पिच ऐसी पिच है जिसे नेचुरल टर्फ और आर्टिफिशियल फाइबर से तैयार किया जाता है। यह पिच अधिक टिकाऊ होती है। अगला प्रश्न है, भारत के किस राज्य में विश्व का सबसे बड़ा रिन्यूएबल एनर्जी पार्क बनाया जाएगा? Right answer option C Gujarat. Gujarat में भारत का विश्व का सबसे बड़ा रिन्यूएबल एनर्जी पार्क बनाया जाएगा। इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए, अदाणी समूह की company Adani Greens Energy Limited Gujarat के कच्छ जिले के खेवड़ा में विश्व का सबसे बड़ा रिन्यूएबल एनर्जी पार्क बना रही है। यह पार्क पाँच सौ अड़तीस वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। अगला प्रश्न है, चुनाव आयोग ने मतदाताओं को प्रोत्साहित करने के लिए किस अभिनेत्री को एम्बेसडर नियुक्त किया है? राइट आंसर है ऑप्शन है आयुष्मान खुराना को। अगला देखते हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट, निर्वाचन आयोग के बारे में देखते हैं। ये भारत का चुनाव आयोग की एक स्थायी संवैधानिक निकाय है। चुनाव आयोग की स्थापना हुई थी पच्चीस January उन्नीस सौ पचास को। भारतीय संविधान का भाग पंद्रह चुनाव से संबंधित है, जिसमें चुनावों के संचालन हेतु एक आयोग की स्थापना करने की बात कही गई है। संविधान के अनुच्छेद तीन सौ चौबीस से तीन सौ उनतीस तक चुनाव आयोग और सदस्यों की शक्तियों, कार्य, कार्यकाल, पात्रता आदि से संबंधित है। चुनाव आयोग का मुख्यालय है नई दिल्ली में। फ्रेंड, जितने भी एक्स्ट्रा पॉइंट मैं बता रहा हूँ इन सबको आप जरूर नोट करते चलिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट रहेगा। अगला क्वेश्चन है, लक्षद्वीप में शाखा खोलने वाला पहला निजी बैंक यानी प्राइवेट बैंक कौन बन गया है? राइट आंसर है option B H D F C bank. H D F C bank Lakshadweep में शाखा खोलने वाला पहला प्राइवेट बैंक बन गया है।
इंपॉर्टेंट पॉइंट समझते हैं। भारत के निजी क्षेत्र के बैंक एचडीएफसी ने 11 अप्रैल 2024 को लक्षद्वीप के कवरत्ती में एक शाखा खोली। इसके साथ ही एचडीएफसी बैंक लक्षद्वीप केंद्र शासित प्रदेश में शाखा खोलने वाला भारत का पहला प्राइवेट बैंक बन गया। स्थापना हुई थी एचडीएफसी बैंक की उन्नीस सौ चौरानवे में, मुख्यालय है मुंबई में। अगला प्रश्न है, 2024 में कितने भारतीयों को मरणोपरांत भारत रत्न प्रदान किया गया है? राइट आंसर ऑप्शन सी चार। कुल चार व्यक्तियों को मरणोपरांत भारत रत्न दिया गया। भारत रत्न पुरस्कार स्थापना हुई थी 2 January उन्नीस सौ चौवन को भारत के पूर्व राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद द्वारा की गई थी। इंदिरा गांधी उन्नीस सौ इकहत्तर में भारत रत्न पुरस्कार पाने वाली पहली महिला थी। सचिन तेंदुलकर पहले खिलाड़ी और सबसे कम उम्र में भारत रत्न पुरस्कार प्राप्त करता है। मरणोपरांत दिया गया कर्पूरी ठाकुर को, बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री और जाने माने समाजवादी नेता हैं। इसके अलावा देखिए अभी आडवाणी साहब तो भारतीय जनता पार्टी के दिग्गज नेता और पूर्व उप प्राइम मिनिस्टर हैं। और फिर दिया गया पीवी नरसिम्हा राव को मरणोपरांत, पूर्व प्रधानमंत्री जिनका 2004 में निधन हो गया था। अगला क्वेश्चन देखिए, और इसके अलावा एम एस स्वामीनाथन को दिया गया था। अगला देखिए, हाल ही में किस अभिनेता को लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है? राइट आंसर है ऑप्शन सी अमिताभ बच्चन। हाल ही में लता दीनानाथ मंगेशकर। अगला क्वेश्चन देखिए, जुडिथ सुमिनवा तुलकू किस अफ्रीकी देश की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी है? राइट आंसर है ऑप्शन बी कांगो की। जुडिथ सुमिनवा तुलकू कांगो की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी है। अफ्रीकी देश कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य के राष्ट्रपति फेलिक्स त्शिसेकेदी ने 1 अप्रैल 2024 को जुडिथ सुमिनवा तुलकू को देश की पहली महिला प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किया है। कांगो की बात हो रही, कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य एक मध्य अफ्रीकी देश है। यह अल्जीरिया के बाद अफ्रीका का सब, दूसरा सबसे बड़ा देश है। इसकी राजधानी किंशासा कांगो नदी किनारे स्थित है। अगला प्रश्न, किस राज्य के पाली जिले में दुनिया का पहला ओम आकार का मंदिर का उद्घाटन किया गया है? राइट आंसर है ऑप्शन बी राजस्थान। तो राजस्थान के पाली जिले में दुनिया का पहला ओम आकार का मंदिर उद्घाटन किया गया। अगला क्वेश्चन है, एबेल पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया गया है? राइट आंसर है option D Michel Talagrand. Michel Talagrand को एबेल पुरस्कार 2024 दिया गया। मिशेल टेलाग्रैंड को संभाव्यता सिद्धांत और यादृच्छिकता को समझने के उनके अभूतपूर्व कार्य के लिए 2024 का एबेल पुरस्कार दिया गया है। एबेल पुरस्कार को अक्सर गणित का नोबेल पुरस्कार कहा जाता है। यह गणित के क्षेत्र में असाधारण योगदान को मान्यता देता है। अगला क्वेश्चन है, ऑस्कर अवार्ड 2024 में किसे बेस्ट फिल्म का पुरस्कार मिला है? राइट आंसर है option B Oppenheimer. Oscar award 2024 में बेस्ट फिल्म का अवार्ड दिया गया ओपेनहाइमर को। इसमें सर्वश्रेष्ठ फीचर फिल्म का पुरस्कार दिया गया ओपेनहाइमर को और सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार दिया गया एम्मा स्टोन को।
ऑस्कर पुरस्कार, जिन्हें आमतौर पर ऑस्कर अकादमी पुरस्कार या ऑस्कर पुरस्कार कहा जाता है, ये दुनिया का सबसे प्रतिष्ठित फिल्म पुरस्कार है। पहला पुरस्कार उन्नीस सौ उनतीस में प्रदान किया गया था। अगला क्वेश्चन है, गर्भपात यानी एबॉर्शन को संवैधानिक अधिकार देने वाला दुनिया का पहला देश कौन बना है? राइट आंसर है ऑप्शन बी फ्रांस। फ्रांस गर्भपात को संवैधानिक अधिकार देने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है। अगला क्वेश्चन है, सीमा सुरक्षा बल यानी बीएसएफ की पहली महिला स्नाइपर कौन बनी है? राइट आंसर है option D Suman Kumari. Suman Kumari BSF की पहली महिला स्नाइपर बनाई गई हैं। बीएसएफ या सीमा सुरक्षा बल भारत का सीमा सुरक्षा संगठन है, जिसे रक्षा की पहली पंक्ति के रूप में भी जाना जाता है। बीएसएफ की स्थापना हुई थी एक दिसंबर उन्नीस सौ पैंसठ को, मुख्यालय है नई दिल्ली में। अगला क्वेश्चन है, भारत के नए लोकपाल अध्यक्ष कौन बने हैं? राइट आंसर है option B M A Khanwilkar. M A Khanwilkar Bharat के नए लोकपाल अध्यक्ष बनाए गए हैं। न्यायमूर्ति खानविलकर भारत के दूसरे लोकपाल हैं। क्वेश्चन पूछा जाएगा एग्जाम में, लोकपाल की नियुक्ति कौन करता है? उत्तर होगा राष्ट्रपति। भारत के प्रथम लोकपाल कौन थे? पिनाकी चंद्र घोष। लोकपाल की स्थापना किस अधिनियम के तहत की गई थी? लोकपाल और लोकायुक्त अधिनियम 2013 के तहत। फिर अगला क्वेश्चन है, रणजी ट्रॉफी 2023-24 का खिताब किस टीम ने जीता है? राइट आंसर है ऑप्शन बी मुंबई। मुंबई ने रणजी ट्रॉफी 2023-24 खिताब जीत लिया है। मुंबई ने बयालीसवीं बार रणजी ट्रॉफी का खिताब अपने नाम कर लिया। मुंबई ने विदर्भ को 169 रन से रौंदकर खिताब जीता। रणजी ट्रॉफी भारत की एक घरेलू क्रिकेट प्रतियोगिता है। पहला टूर्नामेंट उन्नीस सौ चौंतीस में हुआ था। सबसे सफल टीम इसमें रही मुंबई, इकतालीस बार खिताब जीती है मुंबई। अगला प्रश्न है, किस शहर में दुनिया की पहली वैदिक घड़ी स्थापित की गई है? एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहने वाला है ये। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी उज्जैन मध्य प्रदेश में। उज्जैन मध्य प्रदेश में दुनिया की पहली वैदिक घड़ी स्थापित की गई है। वैदिक घड़ी क्या होती है आपको बता दें, यह वैदिक घड़ी शहर के जंतर मंतर क्षेत्र के सरकारी जीवाजी वेधशाला के करीब पचासी फुट ऊंचे टावर पर स्थापित की गई है। यह वैदिक घड़ी वैदिक हिंदू पंचांग, ग्रहों की स्थिति, मुहूर्त, ज्योतिषीय गणना और भविष्यवाणी के बारे में जानकारी प्रदर्शित करेगी। इसका उद्घाटन प्रधानमंत्री मोदी जी ने किया था। अगला क्वेश्चन है, पेरिस ओलंपिक 2024 में उद्घाटन समारोह में भारत के ध्वजवाहक कौन थे? राइट आंसर है ऑप्शन डी, यानी ए और बी, पीवी सिंधु और शरत कमल, ये पेरिस ओलंपिक 2024 उद्घाटन समारोह में भारत के ध्वजवाहक थे। और यहाँ पर अगर आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछे पेरिस ओलंपिक 2024 में समापन समारोह में भारत के ध्वजवाहक कौन थे, तो मनु भाकर और पी आर श्रीजेश। मनु भाकर निशानेबाज हैं और हॉकी टीम के गोल कीपर पी आर श्रीजेश ने रिटायरमेंट ले लिया है हॉकी से।
अगला प्रश्न है, वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2024 के अनुसार दुनिया का सबसे खुशहाल देश कौन है? राइट आंसर है option B Finland. Finland world happiness report 2024 के अनुसार दुनिया का सबसे खुशहाल देश है। इंपॉर्टेंट पॉइंट समझिए, फिनलैंड को लगातार सातवें साल दुनिया का सबसे खुशहाल देश माना गया। भारत 143 देशों में 126वें स्थान पर रहा। प्रश्न बनेगा, मार्च 2024 में विश्व खुशहाली रिपोर्ट किसके द्वारा जारी की गई? संयुक्त राष्ट्र के द्वारा। टॉप थ्री कंट्री कौन सी है? नंबर वन पर फिनलैंड, सेकंड पर डेनमार्क, थर्ड पर आइसलैंड और सबसे निचले स्थान पर है अफगानिस्तान। अगला प्रश्न, भारत निर्वाचन आयोग ने राष्ट्रीय दिव्यांगजन आइकन के रूप में किसे चुना है? राइट आंसर है ऑप्शन है शीतल देवी को। शीतल देवी को राष्ट्रीय दिव्यांगजन आइकन चुना गया है। अगला प्रश्न, किस राज्य से संबंधित माजुली मांस को जीआई टैग मिला है? राइट आंसर है ऑप्शन डी असम। असम का माजुली मांस को जीआई टैग दिया गया है। देखिए, जीआई टैग भारत में 15 सितंबर 2003 से लागू हुआ। दार्जिलिंग चाय जीआई टैग पाने वाला पहला भारतीय उत्पाद था। तो अगर आपसे एग्जाम में पूछेगा पहला जीआई टैग किसको मिला था? दार्जिलिंग चाय को। भारत में कुल कितने जीआई टैग हैं? तो अभी तक लगभग 635 प्लस से ज़्यादा जीआई टैग रजिस्टर किए गए हैं। जीआई टैग का मुख्यालय कहाँ है? चेन्नई, तमिलनाडु में। सर्वाधिक जीआई टैग किस राज्य को मिले हैं? टोटल यूपी को मिले हैं, पचहत्तर जीआई टैग सर्वाधिक मिले हैं। ये सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेंगे। अगला प्रश्न, पाकिस्तान के चौदहवें राष्ट्रपति के रूप में किसने शपथ ली है? राइट आंसर है option C Asif Ali Zardari. Asif Ali Zardari Pakistan के चौदहवें राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली है। पाकिस्तान पीपुल पार्टी के सह अध्यक्ष आसिफ अली जरदारी पाकिस्तान के चौदहवें राष्ट्रपति बने। अगला प्रश्न है, भारतीय बैंक संघ के नए चेयरमैन कौन बने हैं? राइट आंसर है option D M B Rao. M B Rao भारतीय बैंक संघ यानी इंडियन बैंक एसोसिएशन के नए चेयरमैन बने हैं। इंडियन बैंक एसोसिएशन भारत में कार्यरत बैंकों और वित्तीय संस्थानों का एक संघ है। इसका गठन हुआ था 26 सितंबर 1946 को। मुख्यालय है मुंबई, महाराष्ट्र में। अगला प्रश्न है, इकहत्तरवें मिस वर्ल्ड 2024 का खिताब जीतने वाली क्रिस्टीना पिजस्कोवा किस देश की हैं? राइट आंसर है ऑप्शन डी चेक रिपब्लिक। इकहत्तरवीं Miss World Kristina Pliskova check Republic की हैं। इस बार मिस वर्ल्ड 2024 का आयोजन कहाँ हुआ? मुंबई के जियो वर्ल्ड सेंटर में। मिस वर्ल्ड सबसे पुरानी मौजूदा अंतर्राष्ट्रीय सौंदर्य प्रतियोगिता है। इसे उन्नीस सौ इक्यावन में एरिक मोर्ले द्वारा यूनाइटेड किंगडम में बनाया गया था। इसका मुख्यालय है लंदन, यूनाइटेड किंगडम में। अगला क्वेश्चन है, मिस वर्ल्ड ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? राइट आंसर है ऑप्शन है नीता अंबानी को। मिस वर्ल्ड ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड से नीता अंबानी को सम्मानित किया गया है। अगला क्वेश्चन है, ऑस्कर अवार्ड 2024 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड किसने जीता? राइट आंसर है option B Cillian Murphy. Oscar award 2024 में बेस्ट एक्टर का अवार्ड जीता है किलियन मर्फी ने। इसमें सर्वश्रेष्ठ फीचर फिल्म का अवार्ड मिला है ओपेनहाइमर को। सर्वश्रेष्ठ पुरुष अभिनेता का अवार्ड मिला किलियन मर्फी को ओपेनहाइमर के लिए। सहायक भूमिका में सर्वश्रेष्ठ पुरुष अभिनेता बने हैं रॉबर्ट डाउनी जूनियर ओपेनहाइमर के लिए। सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री एम्मा स्टोन को पुअर थिंग्स के लिए।
इंपॉर्टेंट पॉइंट समझते हैं, यह पुरस्कार हर साल संयुक्त राज्य अमेरिका के कैलिफोर्निया स्थित Academy of Motion Picture Arts and Sciences द्वारा दिया जाता है। विजेताओं को ट्रॉफी के रूप में एक स्वर्ण प्रतिमा की एक प्रति भी दी जाती है। ट्रॉफी को आधिकारिक तौर पर अकादमी अवार्ड ऑफ मेरिट कहा जाता है। इसे लोकप्रिय रूप से ऑस्कर के नाम से जाना जाता है। पहला पुरस्कार उन्नीस सौ उनतीस में प्रदान किया गया था। अगला और मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम के लिए, भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो का उद्घाटन पीएम मोदी ने किस राज्य में किया? राइट आंसर है ऑप्शन डी, पश्चिम बंगाल। भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो ट्रेन का उद्घाटन मोदी जी ने पश्चिम बंगाल में किया है। इंपॉर्टेंट पॉइंट समझते हैं, भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो टनल कोलकाता में हावड़ा मैदान को एक्सप्लेनेट से जोड़ेगी। कोलकाता मेट्रो की इस फेज से एक बार शुरू होने के बाद हावड़ा देश का सबसे गहरा मेट्रो स्टेशन बन जाएगा, जो सतह से 32 से 33 मीटर नीचे स्थित है। यह हुगली नदी पर किया गया है। उद्घाटन किया पीएम मोदी जी ने। रेल मंत्री हैं वर्तमान में अश्विनी वैष्णव। कब किया गया? 6 मार्च को कोलकाता में इसको समर्पित किया गया। देश का सबसे पुराना मेट्रो रेल सिस्टम कहाँ का है? कोलकाता मेट्रो का। अगला प्रश्न है, किस राज्य के आदिवासी पोशाक रिसा को जीआई टैग दिया गया है? राइट आंसर है ऑप्शन बी त्रिपुरा। त्रिपुरा राज्य के आदिवासी पोशाक रिसा को जीआई टैग दिया गया है। इंपॉर्टेंट पॉइंट समझिए, त्रिपुरा के आदिवासी समुदायों द्वारा पहने जाने वाले हाथ से बुने हुए कपड़े रिसा को भौगोलिक संकेत यानी जीआई टैग दिया गया है। मुख्यमंत्री हैं वर्तमान में माणिक साहा और राजधानी है त्रिपुरा की अगरतला। अगला प्रश्न है, भारत के किस प्रसिद्ध स्टेडियम का नाम बदलकर निरंजन शाह स्टेडियम रखा गया है? राइट आंसर है option B Saurashtra cricket stadium. तो भारत के सौराष्ट्र क्रिकेट स्टेडियम निरंजन शाह का नाम बदलकर सौराष्ट्र क्रिकेट स्टेडियम कर दिया गया है। इंपॉर्टेंट पॉइंट समझिए, निरंजन शाह स्टेडियम जिसे पहले सौराष्ट्र क्रिकेट स्टेडियम के नाम से जाना जाता था, इसे खंडेरी क्रिकेट स्टेडियम के नाम से भी जाना जाता था। भारत के राजकोट में स्थित एक क्रिकेट स्टेडियम है ये। गुजरात का पहला सौर ऊर्जा से चलने वाला स्टेडियम है। 2013 में इस स्टेडियम में पहला अंतर्राष्ट्रीय मैच खेला गया था। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कौन भारत की पहली महिला पिच क्यूरेटर बनी है? राइट आंसर है ऑप्शन है जयसिंथा कल्याण। जयसिंथा कल्याण हाल ही में भारत की पहली महिला पिच क्यूरेटर बनी है। जसिंता कल्याण ने महिला प्रीमियर लीग यानी डब्ल्यूपीएल के बहुप्रतीक्षित दूसरे संस्करण के शुरुआत के साथ देश की पहली महिला पिच क्यूरेटर के रूप में खेल इतिहास में अपना नाम दर्ज कराया है। अगला प्रश्न है, वर्ष 2024 के Dada Saheb Phalke international film festival award में बेस्ट फिल्म का अवार्ड किसे मिला है? राइट आंसर है जवान। संस्करण कौन सा है? सत्तरवां। आयोजन कहाँ हुआ? मुंबई में। बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला है शाहरुख खान को जवान के लिए। बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला है रानी मुखर्जी को मिसेस चटर्जी वर्सेस नॉर्वे के लिए। बेस्ट फिल्म का अवार्ड जवान को, बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड दिया गया है संदीप रेड्डी वंगा को एनिमल मूवी के लिए।
अगला और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बाफ्टा अवार्ड 2024 में किसे बेस्ट फिल्म का पुरस्कार मिला है? राइट आंसर है option B Oppenheimer. BAFTA award में बेस्ट फिल्म का अवार्ड ओपेनहाइमर को दिया गया। बाफ्टा का फुल फॉर्म होता है ब्रिटिश एकेडमी फिल्म अवार्ड्स। इस समारोह में क्रिस्टोफर नोलन की फिल्म ओपेनहाइमर ने सबसे अधिक सात अवार्ड जीते। बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड मिला है क्रिस्टोफर नोलन को। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार मिला है किलियन मर्फी को। सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता का अवार्ड मिला है रॉबर्ट डाउनी जूनियर को। अगला क्वेश्चन है, भारत रत्न सम्मान पाने वाले पचासवें शख्स कौन बने हैं? राइट आंसर है option D Lal Krishna Advani. Lal Krishna Advani Bharat Ratna सम्मान पाने वाले पचासवें शख्स बने हैं। भारत रत्न का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है ये। स्थापना हुई थी दो January उन्नीस सौ चौवन में। 2024 में कितने व्यक्तियों को मिला? कुल पाँच हस्तियों को मिला। Karpoori Thakur, Lal Krishna Advani, Chaudhary Charan Singh, P V Narasimha Rao, M S Swaminathan. हाल ही में जारी वर्ष 2023 की भ्रष्टाचार अवधारणा सूचकांक में भारत को 180 देशों में कौन सा स्थान मिला है? राइट आंसर है ऑप्शन डी 93। भारत को 2023 की भ्रष्टाचार अवधारणा सूचकांक में 180 देशों में 93rd पोजीशन मिली है। जारी करता रहा ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल। यह उन्नीस सौ तिरानवे में स्थापित एक अंतर्राष्ट्रीय गैर सरकारी संगठन है। इसका मुख्यालय है बर्लिन, जर्मनी में। भारत का स्कोर 2023 में 180 देशों में 93 स्थान पर रहा। टॉप थ्री कंट्री देख लेते हैं। नंबर वन पर डेनमार्क, सेकंड पर फिनलैंड, थर्ड पर न्यूजीलैंड। अगला प्रश्न है, ऑस्ट्रेलियन ओपन 2024 में महिला एकल का खिताब किसने जीता है? राइट आंसर है option A Aryna Sabalenka. Aryna Sabalenka Australian Open में महिला एकल का खिताब जीता है। महिला एकल विजेता बेलारूस की आर्यना सबालेंका ने ऑस्ट्रेलियन ओपन फाइनल में चीन की झेंग किनवेन को हराकर लगातार अपना दूसरा ग्रैंड स्लैम खिताब हासिल किया। देखिए क्वेश्चन बन सकता है, ऑस्ट्रेलियन ओपन 2024 में यानिक सिनर ने किसे हराकर पुरुष एकल खिताब जीता है? डेनियल मेदवेदेव को। अगला प्रश्न बनेगा, ऑस्ट्रेलियन ओपन 2024 में पुरुष युगल का खिताब किसने जीता है? उत्तर होगा भारत के मशहूर टेनिस खिलाड़ी रोहन बोपन्ना और ऑस्ट्रेलिया के मैथ्यू एबडेन की जोड़ी ने। फ्रेंड्स ये इंपॉर्टेंट रहेगा क्योंकि इसमें भारतीय रोहन बोपन्ना भी शामिल हैं। अगला है, आईसीसी अवार्ड 2023 में किस पुरुष क्रिकेटर को साल का सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी का पुरस्कार मिला है? राइट आंसर है ऑप्शन बी पैट कमिंस को, जो कि ऑस्ट्रेलिया के हैं। इनको 2023 का पुरुष क्रिकेटर अवार्ड दिया गया बेस्ट खिलाड़ी का। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद की ओर से साल 2023 के लिए अवार्ड्स का ऐलान किया गया। ऑस्ट्रेलियाई कप्तान पैट कमिंस को सर्वश्रेष्ठ पुरुष क्रिकेटर चुने गए। Men's ODI cricketer of the year बने हैं विराट कोहली, जो कि भारत के हैं अपने। Men's T twenty cricketer of the year अपने सूर्य कुमार यादव बने हैं, जो इंडिया के हैं। अगला प्रश्न है, भारत के पहले स्किल इंडिया सेंटर का उद्घाटन कहाँ किया गया है? राइट आंसर है ऑप्शन बी संबलपुर में। भारत का पहला स्किल इंडिया सेंटर का उद्घाटन संबलपुर में किया गया है।
भारत का पहला skill India international centre Bhubaneswar में स्थापित किया जाएगा, जहां युवाओं को प्रशिक्षित किया जाएगा। भुवनेश्वर ये है ओडिशा में आता है, ओडिशा की कैपिटल है भुवनेश्वर। अगला क्वेश्चन है, हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2024 में भारत की रैंक क्या है? राइट आंसर ऑप्शन बी बयासी number. Bharat Henley passport index 2024 में 82 नंबर पर है। जारी करता हेनले एंड पार्टनर्स द्वारा। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2024 में शीर्ष स्थान पर कौन है? सिंगापुर। अगला प्रश्न है, अंठावनवें ज्ञानपीठ पुरस्कार के लिए किसे नामित किया गया है? राइट आंसर है ऑप्शन डी ए और बी दोनों, यानी कि गुलजार जी को और जगत गुरु रामभद्राचार्य जी को अंठावनवें ज्ञानपीठ पुरस्कार 2024 दिया गया। गुलजार जी, जिनको संपूर्ण सिंह कालरा के नाम से भी जाना जाता है, यह हिंदी सिनेमा के प्रसिद्ध हस्ती और उच्च सम्मानित उर्दू कवि हैं। अपने समय के सर्वश्रेष्ठ कवियों में से माने जाते हैं। रामभद्राचार्य जी चौहत्तर वर्ष के हैं और एक प्रसिद्ध हिंदू आध्यात्मिक नेता, शिक्षक और लेखक हैं। चित्रकूट में तुलसी पीठ के संस्थापक और प्रमुख भी हैं। चार महाकाव्यों सहित 240 से अधिक किताबें और ग्रंथ लिखे हैं। ज्ञानपीठ पुरस्कार ये भारत का सबसे पुराना और सबसे प्रतिष्ठित साहित्यिक पुरस्कार है, जिसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ इकसठ में। उन भारतीय लेखकों को दिया जाता है जो भारत के संविधान के आठवीं अनुसूची में शामिल भारतीय भाषा और अंग्रेजी में भी लिखते हैं। यह पुरस्कार मरणोपरांत नहीं दिया जाता है। अगला क्वेश्चन है, ग्रैमी अवार्ड 2024 में बेस्ट ग्लोबल म्यूजिक एल्बम का अवार्ड किसने जीता है? राइट आंसर है option A this moment. This moment Grammy award 2024 में बेस्ट ग्लोबल म्यूजिक एल्बम का अवार्ड जीता है। संगीत के क्षेत्र में सबसे प्रतिष्ठित ग्रैमी अवार्ड्स मशहूर तबला वादक जाकिर हुसैन और बांसुरी वादक राकेश चौरसिया सहित पांच भारतीय संगीतकारों ने पुरस्कार जीते। जाकिर हुसैन ने तीन ग्रैमी पुरस्कार जीते, जबकि राकेश चौरसिया ने दो ग्रैमी पुरस्कार। छह सिक्सटी सिक्स ग्रैमी अवार्ड समारोह का आयोजन अमेरिका के लॉस एंजलिस में किया गया और शक्ति को दिस मोमेंट के लिए 2024 का बेस्ट ग्लोबल म्यूजिक एल्बम का अवार्ड दिया गया। अगला प्रश्न है, उनहत्तरवें फिल्म फेयर अवार्ड में बेस्ट फिल्म का अवार्ड किसने जीता है? राइट आंसर है ऑप्शन है ट्वेल्थ फेल। उनहत्तरवें फिल्म फेयर अवार्ड में बेस्ट फिल्म का अवार्ड ट्वेल्थ फेल जीता है। इसका आयोजन हुआ गांधीनगर गुजरात में। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार रणबीर कपूर ने जीता है फिल्म एनिमल के लिए। सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार आलिया भट्ट को रॉकी और रानी की प्रेम कहानी के लिए मिला है। अगला क्वेश्चन है, कर्पूरी ठाकुर को भारत रत्न मरणोपरांत से सम्मानित किया गया, वह किस राज्य के पूर्व सीएम थे? राइट आंसर है ऑप्शन सी बिहार। वो बिहार राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री थे। अगला क्वेश्चन है, अयोध्या राम मंदिर निर्माण के मुख्य वास्तुकार कौन है? राइट आंसर है ऑप्शन बी चंद्रकांत सोमपुरा। चंद्रकांत सोमपुरा अयोध्या राम मंदिर के मुख्य वास्तुकार हैं। अयोध्या राम मंदिर का उद्घाटन हुआ है 22 January 2024 को। किसने किया था? नरेंद्र मोदी जी ने। अयोध्या राम मंदिर की ऊंचाई इक्यावन इंच की है। इक्यावन इंच की जो मूर्ति है फ्रेंड्स, भगवान रामलला की इक्यावन इंच की है। भगवान राम की तीन मूर्तियों का निर्माण किया गया था। मैसूर स्थित मूर्तिकार अरुण योगीराज द्वारा बनाई गई मूर्ति को प्राण प्रतिष्ठा के लिए चुना गया।
अगला क्वेश्चन है, सोलहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? राइट आंसर है ऑप्शन है डॉक्टर अरविंद पनगढ़िया को सोलहवें वित्त आयोग का अध्यक्ष के रूप में चुना गया था। <clears throat> देखिए फ्रेंड्स, वित्त आयोग <clears throat> का संवैधानिक प्रावधान, वित्त आयोग के संबंध में भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो सौ अस्सी, दो सौ अस्सी इक्यासी में उल्लेख किया गया है। यह एक अर्ध न्यायिक और सलाहकारी निकाय है। सरकार ने सोलहवें वित्त आयोग सचिव किसे नियुक्त किया है? ऋत्विक रंजन पांडे को। वित्त आयोग का राष्ट्रपति किसके द्वारा, वित्त आयोग का गठन किसके द्वारा किया जाता है? राष्ट्रपति के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, फोर्ब्स की हाल ही की रिपोर्ट के अनुसार दुनिया की सबसे मजबूत करेंसी कौन सी है? राइट आंसर है ऑप्शन बी कुवैती दिनार। फोर्ब्स की हाल ही की रिपोर्ट के अनुसार दुनिया की सबसे मजबूत करेंसी कुवैती दिनार है। विश्व की सबसे मजबूत करेंसी की लिस्ट में टॉप पर कुवैती दिनार है। कुवैती दिनार का मूल्य 3.25 डॉलर और दो सौ सत्तर रुपये के बराबर है। दूसरे स्थान पर है बहरीन दिनार। अगला क्वेश्चन है, सर्वश्रेष्ठ फीफा पुरुष खिलाड़ी 2023 का पुरस्कार किसने जीता? राइट आंसर है option C Lionel Messi. Lionel Messi ने सर्वश्रेष्ठ फीफा पुरुष खिलाड़ी 2023 का पुरस्कार जीता है। फीफा का फुल फॉर्म है federation international de football association, जिसे आमतौर पर फीफा के नाम से जाना जाता है। फुटबॉल का अंतर्राष्ट्रीय नियंत्रण निकाय है। इसका मुख्यालय ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में, अध्यक्ष हैं जियानी इन्फेंटिनो। अगला क्वेश्चन है, श्री राम जन्मभूमि परिसर में रामलला का प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम कब किया गया? राइट आंसर है ऑप्शन सी 22 January 2024 को। भारत के सबसे लंबे पुल का नाम क्या है? राइट आंसर है ऑप्शन बी नावा शेवा अटल सेतु। भारत का सबसे लंबा पुल है ये। इंपॉर्टेंट पॉइंट समझिए, अटल सेतु भारत का सबसे लंबा पुल है और साथ ही सबसे लंबा समुद्री पुल भी है। यह पुल लगभग 21.8 किलोमीटर लंबा छः लेन वाला पुल है। इसकी लंबाई समुद्र के ऊपर लगभग 16.5 किलोमीटर, जमीन पर लगभग 5.5 किलोमीटर है। इस पुल का नाम भारत के पूर्व पीएम अटल बिहारी वाजपेयी के नाम पर रखा गया है। यह पुल मुंबई के सेवरी शुरू होता है और रायगढ़ जिले के उरुण तालुका के नावा शेवा पर समाप्त होता है। अगला प्रश्न है, किस क्रिकेट टीम ने विजय हजारे ट्रॉफी 2023 का खिताब जीता है? राइट आंसर है option D Haryana. Haryana team ने विजय हजारे ट्रॉफी का खिताब जीता है। इंपॉर्टेंट पॉइंट, राजकोट के सौराष्ट्र क्रिकेट स्टेडियम में खेले गए फाइनल मुकाबले में हरियाणा ने राजस्थान को 30 रन से हराकर विजय हजारे ट्रॉफी 2023 खिताब अपने नाम किया। हरियाणा की टीम पहली बार विजय हजारे ट्रॉफी जीतने में सफल रही। फाइनल मैच में हरियाणा के सुमित कुमार को प्लेयर ऑफ द मैच चुना गया। विजय हजारे को रणजी वनडे ट्रॉफी के रूप में जाना जाता है, जिसकी शुरुआत हुई थी 2002-3 में। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस लेखक या लेखिका को व्यास सम्मान 2023 मिला है?
राइट आंसर है ऑप्शन डी पुष्पा भारती को 2023 का व्यास सम्मान दिया गया है। इंपॉर्टेंट पॉइंट समझते हैं। साल 2023 के लिए व्यास सम्मान पाने वाली लेखिका पुष्पा भारती को उनके संस्मरण यादें यादें और यादें के लिए सम्मानित किया गया। व्यास सम्मान के बारे में देखते हैं। यह किसी भारतीय नागरिक द्वारा लिखित और पिछले दस वर्षों में प्रकाशित हिंदी भाषा के उत्कृष्ट साहित्यिक कृति के लिए दिया जाता है। इसमें चार लाख रुपए का नगद पुरस्कार प्रदान किया जाता है। रामविलास शर्मा पहले व्यक्ति थे जिन्हें उनकी कृति भारत के प्राचीन भाषा परिवार और हिंदी के लिए पुरस्कार मिला था। बत्तीसवां व्यास सम्मान दो हज़ार बाईस ज्ञान चतुर्वेदी को उनके उपन्यास पागल खाना के लिए प्रदान किया गया था। वहीं एक क्वेश्चन याद रखिएगा, तैंतीसवां सरस्वती सम्मान दो हज़ार तेईस दिया गया प्रभा वर्मा को उनके उपन्यास रौद्र सात्विकम के लिए। अगला क्वेश्चन है, किस क्रिकेट खिलाड़ी को अर्जुन अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा? राइट आंसर है ऑप्शन बी मोहम्मद शमी को अर्जुन अवार्ड जो है दिया गया है। खेलों और खेल और खेलों में उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए 26 खिलाड़ियों को अर्जुन पुरस्कार सम्मानित किया गया। अर्जुन पुरस्कार की स्थापना उन्नीस सौ इकसठ में हुई थी। राष्ट्रीय खेल आयोजनों में उत्कृष्ट उपलब्धि की पहचान करने के लिए स्थापित किया गया था। यह पिछले चार वर्षों की अवधि में अच्छे प्रदर्शन और नेतृत्व, खेल कौशल और अनुशासन की भावना के गुण दिखाने के लिए दिया जाता है। पंद्रह लाख रुपए का नगद पुरस्कार, अर्जुन की एक कांस्य प्रतिमा और एक सम्मान पत्र दिया जाता है। अगला है, मेजर ध्यानचंद्र खेल रत्न पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया? राइट आंसर है ऑप्शन डी, यानी कि चिराग शेट्टी और सात्विक साई राज रंकी रेड्डी को मेजर ध्यानचंद्र खेल रत्न पुरस्कार 2023 दिया गया। देखिए फ्रेंड्स, मेजर ध्यानचंद्र खेल रत्न पुरस्कार चिराग चंद्रशेखर शेट्टी जो कि बैडमिंटन खिलाड़ी हैं और रंकी रेड्डी सात्विक साई राज को दिया गया। खेल रत्न पुरस्कार उन्नीस सौ इक्यानवे मान में स्थापित किया गया था। इसके पहले प्राप्तकर्ता थे दिग्गज शतरंज खिलाड़ी विश्वनाथन आनंद। यह पूर्व में राजीव गांधी खेल रत्न के रूप में जाना जाता था। यह किसी खिलाड़ी द्वारा पिछले चार वर्षों की अवधि में खेल के क्षेत्र में शानदार और उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए दिया जाता है। इसमें 25 लाख रुपए का नगद पुरस्कार, एक पदक और सम्मान पत्र दिया जाता है। यह खेल मंत्रालय द्वारा दिया जाने वाला सर्वोच्च खेल पुरस्कार है। किस हॉलीवुड अभिनेता को Satyajit Ray life time achievement award से सम्मानित किया गया है? राइट आंसर है ऑप्शन बी माइकल डगलस को। केंद्रीय जांच ब्यूरो के नए संयुक्त निदेशक कौन बने हैं? राइट आंसर है option A V Chandrasekhar. V Chandrasekhar CBI के नए संयुक्त निदेशक बनाए गए हैं। CBI central bureau of investigation इसका फुल फॉर्म है। भारत की एक प्रमुख अन्वेषण यानी जांच एजेंसी है। इसका गठन हुआ था उन्नीस में। इसका मुख्यालय है नई दिल्ली। अगला क्वेश्चन है, भारत के पहले दलित मुख्य सूचना आयुक्त कौन बने हैं? राइट आंसर है ऑप्शन सी हीरालाल सामरिया। हीरालाल सामरिया भारत के पहले दलित मुख्य सूचना आयुक्त बने हैं। देखिए फ्रेंड्स, नवंबर 2023 में हीरालाल सामरिया को देश का मुख्य सूचना आयुक्त नियुक्त किया गया है। उनकी नियुक्ति प्रधानमंत्री की अध्यक्षता समिति ने किया था। उन्होंने इस पद पर यशवर्धन कुमार सिन्हा का स्थान लिया। आपको बता दें, केंद्रीय सूचना आयोग का गठन सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 के तहत अक्टूबर 2000 पाँच में किया गया था। आयोग का नेतृत्व मुख्य सूचना आयुक्त करता है। इसमें अधिकतम दस सूचना आयुक्त हो सकते हैं। यह एक गैर संवैधानिक निकाय है। इंटरनेशनल एमी अवार्ड जीतने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? राइट आंसर है option D, Vir Das. Vir Das international Emmy award जीतने वाले पहले भारतीय बन गए हैं। इंटरनेशनल एमी अवार्ड को टेलीविज़न का ऑस्कर भी कहा जाता है। इस अवार्ड को टेलीविज़न इंडस्ट्री का सबसे बड़ा अवार्ड माना जाता है। Emmy award Academy of Television Arts and Sciences की ओर से दिया जाता है। एमी अवार्ड सेरेमनी की शुरुआत वर्ष 1946 में सिड कैसिड ने की थी। अगला क्वेश्चन है, इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? राइट आंसर है ऑप्शन डी, यानी कि इंडियन मेडिकल एसोसिएशन और भारतीय प्रशिक्षित नर्स एसोसिएशन को इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया। आपको बता दें फ्रेंड्स, शास्त्रीय निशस्त्रीकरण और विकास के लिए इंदिरा गांधी पुरस्कार रविवार को देश में कोविड योद्धाओं के प्रतिनिधियों के रूप में भारतीय चिकित्सा संघ और भारतीय प्रशिक्षित नर्स संघ को संयुक्त रूप से प्रदान किया गया। अगला क्वेश्चन है, एशियन गेम्स 2023 में भारत ने कुल कितने पदक जीते थे? राइट आंसर है ऑप्शन सी, कुल 107 मेडल जीते थे एशियन गेम्स 2023 में भारत ने। पहला एशियाई खेल उन्नीस सौ इक्यावन में नई दिल्ली में आयोजित किया गया था। पीटी उषा, जिन्हें पयोली एक्सप्रेस के नाम से जाना जाता था, ग्यारह पदकों के साथ एशियाई खेलों में सबसे सफल भारतीय एथलीट हैं। <clears throat> उन्होंने चार स्वर्ण और सात रजत पदक जीते हैं। अगला क्वेश्चन, हाल ही में वैज्ञानिकों ने दुनिया के आठवें महाद्वीप का नक्शा जारी किया है, जिसका नाम क्या है? राइट आंसर है ऑप्शन बी, जीलैंडिया। जीलैंडिया नाम है आठवें महाद्वीप का। लगभग 375 वर्षों के बाद भूवैज्ञानिकों ने एक ऐसे महाद्वीप की खोज की जो अब तक का दुनिया से छिपा हुआ था। अब दुनिया में सात नहीं बल्कि आठ महाद्वीप हैं। दरअसल आठवें महाद्वीप के बारे में वैज्ञानिकों ने पता लगाया है। इसका नाम जीलैंडिया है, जो लगभग चौरानवे फीसदी समुद्र के नीचे जबकि छः फीसदी हिस्सा पानी के बाहर है। इसमें न्यूजीलैंड और छोटे द्वीप मौजूद हैं। अगला क्वेश्चन है, डब्ल्यू एच ओ द्वारा स्वास्थ्य सेवाओं के प्रोत्साहन के लिए 2024 का नेल्सन मंडेला पुरस्कार किसे मिला है? राइट आंसर है ऑप्शन बी, निमहांस को। आपको बता दें फ्रेंड्स, विश्व स्वास्थ्य संगठन की स्थापना हुई थी सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को, यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। सात अप्रैल को प्रतिवर्ष विश्व स्वास्थ्य दिवस भी मनाया जाता है, इसलिए आपको ये भी जरूर याद रखना है। कौन से देश आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 की सह मेजबानी कर रहे हैं? राइट आंसर है ऑप्शन सी, वेस्ट इंडीज और संयुक्त राज्य अमेरिका ने मेजबानी किया। ICC T twenty world cup की विजेता रही अपनी टीम इंडिया। किस देश के स्पेस मिशन चांग ई सिक्स ने चंद्रमा के सबसे सफल अंधेरे हिस्से में सफल लैंडिंग की? राइट आंसर है ऑप्शन डी, चीन।
अगला है, इंदिरा गांधी परमाणु अनुसंधान केंद्र कलपक्कम के नए निदेशक के रूप में किसने कार्यभार संभाला है? राइट आंसर है ऑप्शन बी, चंद्रशेखर गौरीनाथ करहाडकर। इंदिरा गांधी परमाणु अनुसंधान केंद्र भारत के तमिलनाडु के कलपक्कम में स्थित एक परमाणु अनुसंधान केंद्र है। यह भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र के बाद भारत के प्रमुख अनुसंधान संस्थानों में से एक है। स्थापना हुई थी उन्नीस सौ इकहत्तर में। अगला है, क्लाउडिया सीनबाम किस देश की पहली महिला निर्वाचित राष्ट्रपति बनी है? राइट आंसर है option B, Mexico. Claudia Sheinbaum Mexico की पहली महिला निर्वाचित राष्ट्रपति बनी है। अगला है, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग ने किसे कार्यकारी अध्यक्ष नियुक्त किया है? राइट आंसर है ऑप्शन डी, विजय भारती सयानी। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग ने विजय भारती सयानी को मानवाधिकार का कार्यकारी अध्यक्ष नियुक्त किया है। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग एक स्वतंत्र वैधानिक संस्था है। स्थापना हुई थी बारह अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को। मुख्यालय है नई दिल्ली में। लोकसभा चुनाव 2024 में किसे पूर्ण बहुमत प्राप्त हुआ है? राइट आंसर है ऑप्शन ए, एनडीए। तो एनडीए को कुल दो सौ तिरानवे सीट मिली है पाँच सौ तैंतालीस में से। और देखिए फ्रेंड्स, आपको बता दें कि एनडीए की स्थापना हुई थी पंद्रह मई उन्नीस सौ अंठानवे को। इसके चेयरमैन हैं Amit Shah, union cabinet minister हैं वर्तमान में। और इंडिया गठबंधन को मिला था दो सौ सैंतीस सीट। अगला है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में 600 छक्के लगाने वाले दुनिया के पहले बल्लेबाज कौन बने हैं? राइट आंसर है ऑप्शन बी, रोहित शर्मा। रोहित शर्मा अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में 600 छक्के लगाने वाले दुनिया के पहले बल्लेबाज बने हैं। लगातार तीसरी बार भारत के प्रधानमंत्री के रूप में किसने शपथ ली? राइट आंसर है नरेंद्र मोदी जी। 9 जून 2024 को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू द्वारा नरेंद्र दामोदर दास मोदी को लगातार तीसरी बार भारत के पीएम के रूप में शपथ दिलाई गई। नई दिल्ली के राष्ट्रपति भवन में एक सादे समारोह में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने पद और गोपनीयता की शपथ दिलाई। वह पंडित जवाहरलाल नेहरू के बाद लगातार तीसरी बार भारत के पीएम के रूप में शपथ लेने वाले दूसरे व्यक्ति हैं। दस वर्ष की आयु में तीनों सतहों, मिट्टी, घास और हार्ड कोर्ट पर ग्रैंड स्लैम खिताब जीतने वाले सबसे कम उम्र के व्यक्ति कौन बने हैं? राइट आंसर है option D, Carlos Alcaraz. Carlos Alcaraz बने हैं। जी सेवन शिखर सम्मेलन किस देश में आयोजित किया गया है? राइट आंसर है ऑप्शन ए, इटली में। इटली में जी सेवन शिखर सम्मेलन 2024 आयोजित किया गया। जी सेवन सबसे अधिक औद्योगिकरण वाले लोकतांत्रिक देशों का एक औपचारिक समूह है। जी सेवन उन्नीस सौ तिहत्तर के अरब इजरायली युद्ध के बाद अरब देशों द्वारा कच्चे पेट्रोलियम तेल की कीमतों में वृद्धि के बाद फ्रांस की पहल पर बनाया गया था। जी सेवन पहली शिखर बैठक उन्नीस सौ पचहत्तर में फ्रांस में हुई थी। अगली इक्यावनवीं शिखर बैठक 2025 में कैनानास्किस अल्बर्टा कनाडा में आयोजित की जाएगी। अगला और important questions, भारत के नए थल सेना अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? राइट आंसर है ऑप्शन बी, उपेंद्र द्विवेदी को भारत का नया थल सेना अध्यक्ष बनाया गया।
लेफ्टिनेंट जनरल उपेंद्र द्विवेदी को अगला थल सेना अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। जनरल मनोज पांडे की जगह लेंगे। अगला क्वेश्चन, विश्व आर्थिक मंच द्वारा जारी ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स में भारत को कौन सा स्थान मिला है? राइट आंसर है ऑप्शन डी, एक सौ उनतीसवां स्थान। विश्व आर्थिक मंच द्वारा जारी ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स में भारत को एक सौ उनतीसवां रैंक मिला है। अगला है, अठारहवां मुंबई अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव कहाँ आयोजित किया जाएगा? राइट आंसर है ऑप्शन डी, मुंबई में। हाल ही में किस देश के अंतरिक्ष यात्री ओलेग कोनोनेंको ने अंतरिक्ष में एक हज़ार दिन पूरे किए हैं? राइट आंसर है ऑप्शन बी, रूस के हैं ये। अगला और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, पोर्ट ब्लेयर का नाम बदलकर नया नाम क्या रखा जाएगा? राइट आंसर है option B, Shri Vijayapuram. Shri Vijayapuram Port Blair का नया नाम रखा जाएगा। पोर्ट ब्लेयर भारत के अंडमान व निकोबार द्वीप समूह केंद्र शासित प्रदेश की राजधानी है। यह द्वीप नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी के द्वारा सबसे पहले तिरंगा फहराने से लेकर सेलुलर जेल में वीर सावरकर व अन्य स्वतंत्रता सेनानियों द्वारा मां भारती की स्वाधीनता की संघर्ष के लिए स्थान भी है। अगला प्रश्न है, अपने सभी ग्लेशियर खोने वाला विश्व का पहला देश कौन है? राइट आंसर है ऑप्शन है वेनेजुएला। वेनेजुएला अपने सभी ग्लेशियर खोने वाला विश्व का पहला देश है। वेनेजुएला ने हाल ही में एक महत्वपूर्ण पर्यावरणीय मील का पत्थर देखा जो जलवायु संकट की गंभीर वास्तविकता को दर्शाता है। यह देश आधुनिक इतिहास में संभवतः पहला ऐसा देश बन गया जिसने अपने सभी ग्लेशियर को खो दिया है। विश्व आर्थिक मंच एक गैर लाभकारी अंतर्राष्ट्रीय थिंक टैंक है जिसका मुख्यालय कॉलोनी स्विट्जरलैंड में गठन हुआ था 24 January उन्नीस सौ सत्तानवे उन्नीस सौ संतानवे में। अध्यक्ष हैं क्लाउड श्वाब। नागरिकता संशोधन कानून के तहत पहली बार कितने लोगों को भारतीय नागरिकता दी गई है? राइट आंसर है ऑप्शन बी, चौदह। कुल चौदह व्यक्तियों को नागरिकता दी गई। सी ए पाकिस्तान, अफगानिस्तान, बांग्लादेश से छह गैर दस्तावेज गैर मुस्लिम समुदायों हिंदू, सिख, बौद्ध, जैन, पारसी, ईसाई को धर्म के आधार पर नागरिकता प्रदान करता है, जिन्हें इकतीस दिसंबर 2014 को या उससे पहले भारत में प्रवेश किया था। संयुक्त राष्ट्र संघ की असेंबली में किसे अस्थायी सदस्य बनाने का प्रस्ताव पास हुआ है? राइट आंसर है ऑप्शन ए, फिलिस्तीन को। संयुक्त राष्ट्र की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ पैंतालीस में, मुख्यालय न्यूयॉर्क सिटी यूएसए में, सदस्य देश एक सौ तिरानवे। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने दिव्यांग social activist doctor K S Rajanna को किस पुरस्कार से अलंकृत किया है? राइट आंसर है ऑप्शन ए, पद्मश्री से। इंपॉर्टेंट पॉइंट देखते हैं। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू दिव्यांग व्यक्तियों के लिए काम करने वाले समर्पित सामाजिक कार्यकर्ता डॉक्टर के एस राजन्ना को पद्मश्री से सम्मानित किया। के एस राजन्ना बचपन में पोलियो के कारण अपने हाथ पैर खो चुके थे। देखिए फ्रेंड्स, इस बार टोटल पाँच पद्म विभूषण दिए गए, सत्रह पद्म भूषण और एक सौ दस पद्मश्री। पद्म पुरस्कार देश का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कारों में से एक तीन श्रेणियों में प्रदान किया जाता है, अर्थात पद्म विभूषण, पद्म भूषण और पद्मश्री। फोटो में भी आप देख सकते हैं।
अगला है लॉरियस स्पोर्ट्स अवार्ड 2024 में किस खिलाड़ी ने world sports women of the year का पुरस्कार जीता है? राइट आंसर है option B Aitana Bonmati. Aitana Bonmati Laureus awards sports award में बेस्ट वर्ल्ड स्पोर्ट्स वुमन का पुरस्कार जीता है। वर्ष का सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी पुरस्कार नोवाक जोकोविच को दिया गया। लॉरियस वर्ल्ड स्पोर्ट्स पुरस्कार की शुरुआत सन 2000 में हुआ था। फ्रेंड्स, हमने आपके लिए स्पेशल पीडीएफ तैयार किया है current affairs का। देखिए, इसमें कंप्लीट आपको सारे टॉपिक मिल जाएंगे current affairs के, लगभग 20 से प्लस टॉपिक। साथ ही साथ इसमें आपको 900 वन लाइनर current affairs के क्वेश्चन January से अभी तक के मिलेंगे। यानी किसी भी एग्जाम के लिए अगर आप इस current affairs पीडीएफ को पढ़कर जाते हैं तो आपका current affairs 100% कवर होगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया, उनचास रुपये का इसका प्राइस है। इस पीडीएफ को पढ़िएगा और एक बार अपना ईमेल आईडी चेक करिएगा। पीडीएफ फाइल पेमेंट करने के बाद वहीं पर जाता है। व्हाट्सएप पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं, इस मैसेज कर सकते हैं seven zero six seven five six seven zero two four इस नंबर पर, कोई भी दिक्कत आती है तो। तो हमने यहाँ पर टोटल फ्रेंड्स 100 प्लस क्वेश्चन देखे जो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। आप हमारे एप्लीकेशन में डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि हमने मेहनत की है तो वीडियो लाइक करिए, इस वीडियो को शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आपको ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। और बेल आइकन जरूर प्रेस करिए और कमेंट करके बताइएगा आपको मेरी क्लास, मेरी मेहनत कैसी लगी। आपका हौसला बहुत बढ़ाएगा आपका कमेंट। ठीक है फ्रेंड्स, तो आपको एग्जाम्स के लिए शुभकामनाएं। Thank you so much.